दोस्तों, बिहार में जातिगत जनगणना के आंकड़े जारी कर दिए गए हैं और ऐसा करने वाला Bihar देश का पहला राज्य बन गया है जहां पर jatigat janganna जो है सही ढंग से की गई और उसके आंकड़े जो है सार्वजनिक कर दी गई। ठीक है, तो इस आंकड़ा में जो है क्या-क्या चीजें सामने आई है इसके ऊपर तो चर्चा करेंगे ही करेंगे, चिंता इसके लिए नहीं करना है और आपको जानना भी जरूरी है। ठीक है, लेकिन इसके पहले थोड़ा सा हम इसके हिस्ट्री के ऊपर चर्चा करते हैं ताकि आपको चीजें समझ में आवे कि ये jatigat janganna जो है कितना हद तक सही है या फिर गलत है। आपका राय कमेंट बॉक्स में जरूर होना चाहिए। चलिए खैर, ये आपका राय है, आप ये कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहली बात आपको मोटा मोटी ये ध्यान में रखना है कि jatigat janganna जो है ना, आजादी से पहले होती थी। आजादी के बाद सहमति ये बनी कि jatigat janganna नहीं होनी चाहिए, इससे समाज जातियों में बट जाएगा और इस तरह से हिंसा या फिर और भी तरह का खतरा बढ़ सकता है जो समाज के लिए नुकसानदायक है, देश के लिए नुकसानदायक है। तो कैटेगरी वाइज OBC हो गया, जनरल हो गया, एसटी हो गया, एससी हो गया, ये सब के आंकड़े जो है जनगणना में आते रहे आते रहे और एसटी और एससी में जो जातियां थी उनके जो है यहाँ पर गणना की जाती रही है। 2011 में जो जनगणना हुई थी उसमें भी जातीय जनगणना हुई थी, लेकिन सरकार को ऐसा लगा कि कुछ आंकड़ों में यहाँ पर मिस्टेकिंग है, बहुत बड़ा ये ब्लंडर है, इसीलिए सरकार ने जारी नहीं किया है, या फिर जो भी मामला हो, ठीक है, हमें राजनीति से जरा सा भी जोड़ने का प्रयास नहीं कीजिएगा, जरा सा मैं ताल्लुक नहीं रखता हूं, क्योंकि कोई भी पार्टी हो भाई, जीतने के लिए, सत्ता पर आने के लिए जनता को कुछ भी जो है सिखा पढ़ा करके अपने अंडर लाने का प्रयास करते रहती है और करेगी। आज आप इसके समर्थक हैं, हो सकता है दस साल के बाद आप दूसरे पार्टी के समर्थक बन जाएं, ये समय के अनुसार बदल भी सकता है, ऐसा कोई बात नहीं है। चलिए खैर, हमें किसी भी पार्टी से जोड़ने का प्रयास नहीं कीजिएगा। चलिए, चूंकि यहां पर Bihar की बात हो रही है तो Bihar पर आते हैं। 27 फरवरी 2020 का बात है जिसमें जाति आधारित गणना का प्रस्ताव जो है Bihar विधानसभा में क्या हुआ, पास हुआ। उसके बाद अगस्त 2021 आता है, नीतीश कुमार ने तत्कालीन जो नेता है प्रतिपक्ष प्रतिपक्ष नेता तेजस्वी यादव से मुलाकात की और जातीय जन, जनगणना पर सहमति बनी। ठीक है, उसके बाद 23 अगस्त 2021 को सीएम तेजस्वी यादव समेत Bihar के 11 नेताओं ने पीएम से मुलाकात की, जाति आधारित गणना कराने की मांग की, लेकिन वहां पर उतना जो है ये नहीं हुआ। ठीक है, फिर आता है 1 जून 2022, जातीय गणना को लेकर Bihar में सर्वदलीय बैठक हुई, यानी सभी दलों की बैठक हुई और सभी पार्टियों ने सहमति जता दी कि हाँ भाई जातिगत जनगणना होनी चाहिए ताकि जो है सरकार की योजना सही ढंग से बनाया जा सके और जो है लोग पीछे हैं उनको भी सही स्थान पर लाया जा सके, या फिर जो भी रीजन हो सरकार का। ठीक है, फिर आता है दो जून, दो, दो जून, ठीक है, एक जून के तुरंत यहां पर जो है उसके कल 2 जून 2022 कैबिनेट ने जो है जातीय गणना को पारित कर दिया, मतलब समझिए एक तरह का कानून बना दिया। अब जो है जातिगत गणना होगी वहां पर, ठीक है। अब देखिए क्या होता है, सात से इक्कीस जनवरी 2023 आता है, पहले फेज में मकानों की गिनती की जाती है। देखिए जो गणना जो है ना, Jatigat janganna जो है वो दो चरणों में की गई थी, जिसमें पहला चरण में क्या था कि मकानों की संख्या काउंट की गई थी, ठीक है। उसके बाद 15 अप्रैल 2023 से जो है दूसरे फेज का काम शुरू हुआ, परिवारों की संख्या, उनके रहन सहन, आय आदि के आंकड़े जुटाए गए। लेकिन दोस्तों हुआ क्या, 21 अप्रैल 2023 को जातीय गणना का मामला जो है सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो है हाईकोर्ट अपील करने के लिए आदेश दिया कि भैया मेरे पास नहीं आइए, आप चले जाइए हाईकोर्ट, अपने राज्य के जो हाईकोर्ट है वहां पर जाइए, वहीं पर आप अपील कीजिए। उसके बाद क्या हुआ, 4 मई 2023 को पटना हाईकोर्ट ने जातीय गणना पर अंतरिम रोक लगा दी। यहां पर देखिए, यहां तक दूसरे फेज तक जो है 80% के आसपास काम पूरा हो चुका था जनगणना का, ठीक है। अब जैसे रोक लगा तो खलबली मच गया, लेकिन फिर क्या हुआ, को हाईकोर्ट ने जो है जातीय गणना के खिलाफ सारी याचिका को खारिज कर दी, हटा दी कि भाई जो सरकार का मन है वो कर सकती है, अगर उसको जातीय जनगणना कराने के बाद योजना को सही ढंग से लागू कराने का इरादा है या फिर लक्ष्य है कि अच्छा ढंग से योजना लागू हो तो वो कराए। इस तरह से जो है हाईकोर्ट ने सारी जो याचिकाएं थी वो खारिज कर दी गई, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर जो काम बचे हुए थे वो पूरा किए गए और साथ में जो है आंकड़े जारी कर दिए गए। तो चलिए अब आंकड़ों के ऊपर चर्चा करते हैं कि भाई यहाँ पर आंकड़ों में क्या-क्या चीजें आई है। देखिए Bihar की कुल आबादी हो गई है यहाँ पर तेरह करोड़ सात लाख पच्चीस हजार तीन सौ दस, ठीक है। अगर इतना आबादी को हम सौ परसेंट मान लें तो उसमें से पिछड़ा वर्ग जो है वो है तीन करोड़ चौवन लाख तिरसठ हजार नौ सौ छत्तीस और परसेंटेज में अगर देखा जाए twenty seven point one two percent है, ठीक है। फिर अति पिछड़ा वर्ग जो Bihar में सबसे ज्यादा है वो है चार करोड़ सत्तर लाख अस्सी हजार पांच सौ चौदह, जिसका हिस्सेदारी है thirty six point zero one percent. अनुसूचित जाति यानी Schedule Cast दो करोड़ छप्पन लाख नवासी हजार आठ सौ बीस, इसका परसेंटेज है nineteen point six five percent, okay. फिर आते हैं अनुसूचित जनजाति जिसकी जनसंख्या है इक्कीस लाख निन्यानवे हजार तीन सौ इकसठ और इसका अगर परसेंटेज देखा जाए तो one point six eight percent. सामान्य यानी कि जनरल कैटेगरी के यहाँ पर लोग मौजूद हैं कितने, दो करोड़ दो लाख इक्यानवे हजार छह सौ उनासी और यह है पंद्रह दशमलव पांच दो प्रतिशत, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो गणना हुई ये कैटेगरी वाइज हुआ, ठीक है। लेकिन चूंकि यहाँ पर जातिगत जनगणना की बात हो रही है तो भाई यहाँ पर जाति वाला तो मामला है आया है नहीं, एक कैटेगरी वाला मामला आया है। तो चलिए जाति के ऊपर हम लोग चर्चा करते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर इधर जाति है और इधर आबादी है, परसेंटेज में दिया हुआ, ओके। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए जाति यादव, Bihar में सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला अगर कोई जात है तो वह है यादव, उसका परसेंटेज है 14.26%, ठीक है। उसके बाद रविदास जिसको चमार भी कहा करते हैं, उसकी जनसंख्या है 5.2 परसेंट। फिर kori है 4.2 परसेंट, ब्राह्मण है 3.65 परसेंट, Rajput 3.45 परसेंट। इसी तरह करते करते यहाँ पर देखिए kayash 0.60 परसेंट है। तो ये हुआ जातिगत आंकड़े। अब जनसंख्या अगर आपको निकालनी है तो आप निकाल सकते हैं, जैसे कि यादव है, यादव का 14.26 परसेंट है, 14.26 परसेंट का मतलब होता है बट्टा में 100, ठीक है। अब गुना जितना भी जनसंख्या है Bihar का, ठीक है, तेरह करोड़ कितना है, तेरह करोड़ सात लाख पच्चीस हजार तीन सौ दस, तो यही चीज यहाँ लिख देना है, जो भी कैलकुलेशन करके आएगा वो यादवों की संख्या निकल जाएगी। इसी तरह से अगर रविदास का संख्या निकालना है तो 5.2 डिवाइडेड बाय यहाँ पर 100 हो जाएगा, ठीक है, और जितना जनसंख्या है Bihar का उससे गुना कर दीजिए तो निकल जाएगा। इसी तरह से सभी जातियों का आप जनसंख्या निकाल सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर jatigat janganna हुआ और आंकड़े यहाँ पर आए हैं, क्लियर। खैर अब दोस्तों यहाँ पर धर्म का भी सवाल उठता है कि भाई धर्म का क्या हाल चाल है Bihar में। तो दोस्तों बता दूं, सबसे ज्यादा धर्म के अगर लोग हैं तो वो है हिंदू, ठीक है, जिसका प्रतिशत है लगभग 82 परसेंट, ओके, जो पिछले जनगणना से हल्का सा कम हुआ है, ज्यादा नहीं, हल्का सा शायद। मुस्लिम का यहाँ पर जनसंख्या जो है प्रतिशत में 17.7 परसेंट है, ठीक है। ईसाई का है 0.057 परसेंट, इधर तो बहुत कम है, ये आप देख ही रहे हैं, कोई धर्म नहीं वाले भी कुछ कुछ हैं जो एकदम नास्तिक है। चलिए, तो ये हुआ यहाँ पर धार्मिक आंकड़े। और कोई चीज है तो यहाँ पर छूटना नहीं चाहिए। चलिए, तो यहाँ पर जो दोस्तों जो मूल आंकड़ा था वो आपके सामने पेश कर दी गई है, ठीक है। अब इसके आधार पर जो है सरकार किस तरह से मौजूदा सिस्टम में आरक्षण है और ये जो आंकड़े आए हैं इसके आधार पर किस तरह से डिफ्रेंशिएट हो रहा है, अलग हो रहा है, उसको सरकार किस तरह से मैनेज करती है नहीं करती है, वो सब बाद की बातें हैं। अगर उसके ऊपर भी वीडियो चाहिए बाद में तो फिर आप कमेंट करके आप कह सकते हैं, बाद में वैसा होगा तो फिर जानकारी लेकर के हम आपके आप तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे, ओके। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।